तो गाइस अगर आप साल 2023 में न्यू पल्सर NS200 को परचेस कर रहे हो तो ये वाली वीडियो आपके लिए होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप इस बाइक को लोन पर परचेस करते हो तो आप कितने कम से कम Downpayment इस बाइक के लिए कर सकते हो और फिर वो Downpayment करने के बाद कितनी इस बाइक की मंथली ईएमआई बनने वाली है। और यहाँ पर दोस्तों साल 2023 में इस बाइक को पूरी तरीके से अपग्रेड कर दिया और जो अपग्रेड नहीं हुआ वो थी इस बाइक की लुक्स। तो चलिए इस बाइक के बारे में बात की जाए। और गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर दोस्तों साल 2023 में bajaj Pulsar NS200 को दो नए कलर में लॉन्च किया गया। जो पहला कलर है वो है बोनी ब्लैक और सेकंड है पर्ल मेटालिक व्हाइट। और यहाँ पर दोनों कलर्स में जो बाइक के लुक है वो काफी ज्यादा बड़े यहाँ पर नजर आते हैं। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो इस बाइक में दिया गया है 199.5 CC single cylinder four stroke liquid cooled engine और आपको इस इंजन से 24.5 पीएस के आसपास की पावर देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको इस बाइक से 18.74 न्यूटन मीटर का आपको इस बाइक से मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा इस बाइक में दिया गया सिक्स स्पीड गियर बॉक्स, यहाँ पर बारह लीटर का फ्यूल टैंक आपको इस बाइक के साथ देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर गाइस साल 2023 में जो इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस है वो है one lakh forty seven thousand and three hundred rupees के आसपास। और यहाँ पर जो एक्स शोरूम प्राइस है ना वो किस स्टेट में अलग है और किस स्टेट में कुछ और है। तो गाइस अगर आप इस बाइक को परचेज करें तो मेक श्योर आपने अपनी स्टेट के अंदर इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस को चेक किया हो। इसके अलावा गाइस अगर आप इस बाइक को परचेज करते हो तो आपको बारह हजार तीन सौ रुपए के आसपास का आरटीओ टैक्स पे करना पड़ता है और ये जो आरटीओ टैक्स वो भी आपका स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। इसके अलावा बात करें इंश्योरेंस चार्जेस के बारे में तो उसका आपको पड़ता है लगभग बारह हजार के आसपास, जिसमें आपको एक साल के लिए दिया जाता है कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस और आपको पांच साल के लिए दिया जाता है थर्ड पार्टी इंश्योरेंस। और यहाँ पर आपको पंद्रह सौ रुपए के आसपास का पे करना पड़ता है अदर चार्जेस का। और ये सब मिला के जो उस बाइक का ओनर प्राइस है वो बन जाता है one lakh seventy three thousand and two hundred rupees के आसपास। इसके अलावा गाइस साल 2023 में इस बाइक में काफी सारे अपडेट दिए गए हैं, जैसे कि जो इस बाइक का ब्रेक सेटअप है वो चेंज किया है और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट और रियर में जो अलॉय व्हील्स हैं वो भी इस बार आपको न्यू डिजाइन के देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर dual channel ABS, USD fork suspension और ऐसे कई सारे फीचर इस बाइक में दे दिए हैं, जिनकी वजह से जो बाइक है वो काफी ज्यादा इस बार एडवांस बन चुकी है। और गाइस अगर आप इस बाइक को साल 2023 में लोन पर परचेज करना चाहते हो ना तो आप कम से कम तीस हजार रुपए के आसपास की Downpayment इस बाइक के लिए कर सकते हो। और जो आपकी मंथली ईएमआई है वो बनने वाली है फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज के आसपास, वो भी अगले छत्तीस महीनों के लिए। अगर गाइस आप चाहें थोड़ी सी ज्यादा Downpayment इस बाइक के लिए कर सकते हैं और यहाँ पर आप पचास हजार रुपए के आसपास की Downpayment इस बाइक के लिए कर सकते हो। और जो ईएमआई है वो आपकी बनेगी छह हजार के आसपास, वो भी अगले चौबीस महीनों के लिए। और यहाँ पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको पड़ेगा एट पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास। और दोस्तों अगर आपको जो सिबिल स्कोर है वो काफी अच्छा है ना तो आप इससे भी कम की Downpayment इस बाइक के लिए कर सकते हो। बाकी दोस्तों आप में से कौन कौन साल दो हजार तेईस में इस बाइक को परचेज कर रहा है तो ये आपको हमें प्लीज comment करके बताना है। और अगर आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपका तब रिप्लाई कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।